हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गणतंत्र दिवस या फिर कह लो Republic day की आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। इतना तो सबको पता होना चाहिए। इसमें आज हम लोग बात करेंगे कि Republic day और Independence day में क्या बेसिक सा डिफरेंट होता है, यानी गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस में क्या बेसिक सा डिफरेंट होता है। जिन जिन लोगों को इसका पहले से मेरे भाई नॉलेज है तो वो वीडियो को यहीं स्किप कर सकते हैं, वरना पूरी वीडियो को देखो, अगर समझ में आए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना कि हाँ मुझे समझ में आ गया। ठीक है, देखो बात करेंगे 15 अगस्त, उसके बाद 26 नवंबर, फिर बात करेंगे 26 जनवरी में क्या अंतर होता है, क्यों हम इनको अलग-अलग मनाते हैं। ठीक है, चलो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा इसे जानते हैं, फिर तीन शब्द को मैं समझाऊंगा जो इंपॉर्टेंट है। देखो 15 अगस्त को यानी 15 अगस्त 1947 को हम मनाते हैं स्वतंत्रता दिवस, अभी आगे बताऊंगा क्यों। उसके बाद हम लोग 26 नवंबर 1949 को संविधान दिवस मनाते हैं और 26 जनवरी 1950 को हम लोग मनाते हैं गणतंत्र दिवस या फिर Republic day. ठीक है, चलो तीन शब्द को समझो, इंपॉर्टेंट है, आपका सब कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। सबसे फर्स्ट है उपनिवेश जिसे कहते हैं कॉलोनी, उसके बाद है मेरे भाई डोमिनियन, फिर है संप्रभु राज्य। देखो सबसे पहले उपनिवेश को समझो, यहाँ पे मान लो कोई स्टेट 1 है और यहाँ पे कोई स्टेट 2 है। देखो जो बच्चे पॉलिटिकल साइंस से होंगे उनको पता होगा स्टेट कहने का अर्थ है ना कोई एक देश। ठीक है, अब देखो कोई मान लो स्टेट 1 स्टेट 2 पर पूरी तरीके से अपना अधिकार कर लेना, तो हम कह सकते हैं स्टेट 2 जो है वो स्टेट 1 का एक कॉलोनी है। जैसे एग्जांपल के थ्रू मान लो यहाँ पे कोई ब्रिटेन है और यहाँ पे देखो भारत है, तो कह सकते हैं ना कि 15 अगस्त 1947 के पहले भारत जो है वो ब्रिटेन का एक कॉलोनी था। इस प्रकार से आप लोग उपनिवेश को समझ सकते हो। अब डोमिनियन क्या होता है इसे समझो। देखो मान लो स्टेट 1 यहाँ पे है और स्टेट 2 यहाँ पे है। ठीक है, अब देखो स्टेट 1 और स्टेट 2 में अंतर, डोमिनियन क्या होता है इसे समझो। देखो स्टेट 1 बस नाम मात्र का अधिकार करता हो स्टेट 2 पर, तो हम कह सकते हैं स्टेट 2 जो है वो मेरे भाई स्टेट 1 का डोमिनियन है। स्टेट 2 के पास अपना जो कि सब अधिकार हो, अपनी सेना भी रख सकता है, अपनी मेरे भाई की जो है कि शासन व्यवस्था भी चला सकता है, सब कुछ स्टेट 2 के पास हो, बस नाम मात्र का मुखिया जो है वो स्टेट 1 है। इस प्रकार से हम इसको डोमिनियन राज्य कह सकते हैं। ठीक है, अब संप्रभु क्या होता है इसे समझो ध्यान से। देखो मान लो यहाँ पे स्टेट 1 है और यहाँ पे स्टेट 2 है, तो स्टेट 1 का कोई भी अधिकार स्टेट 2 पर यदि नहीं है तो हम कह सकते हैं कि स्टेट 2 जो है वो एक संप्रभु राज्य है। इसका अपना खुद का सेना हो, खुद का इंटरनेशनल रिलेशनशिप हो, तो कह सकते हैं मेरे भाई जो कि स्टेट 2 है, स्टेट 2 जो है वो एक संप्रभु राज्य है। ठीक है, इस प्रकार से तीनों शब्दों को समझ चुके। तो आप समझो, देखो 15 अगस्त को, 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाते हैं? क्योंकि भारत जो एक कॉलोनी से एक मेरे भाई संप्रभु राज्य बना या फिर एक स्वतंत्र देश बना। इस प्रकार से उसकी खुशी में हम लोग 15 अगस्त 1947 को की स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। अब 26 नवंबर 1949 को जो हमारा संविधान था वो बन के तैयार हो गया। उसके मेरे भाई खुशी में हम लोग क्या है कि संविधान दिवस मनाते हैं। अब अब 26 जनवरी 1950 को हम गणतंत्र दिवस इसलिए मनाते हैं क्योंकि जो हमारा संविधान था वो मेरे भाई 26 जनवरी को पूरी तरीके से भारत में लागू कर दिया गया। और मेरे भाई 1929 के आसपास गणतंत्र दिवस मनाने की भी एक अपनी कहानी है, ठीक है। उस तरीके से गणतंत्र दिवस मना मनाते हैं हम लोग 26 जनवरी को, ठीक है। चलो पूरी तरीके से समझाने का प्रयास किया, यदि आप लोग को समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। और हाँ, कुछ और भी जानना हो तो इतना तो सबको पता है सीरीज में, आप कुछ भी कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर मेरे भाई एक वीडियो बना के आपको अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। चलो यदि समझ में आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। चैनल जो है टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड आपको और भी वीडियोस और क्लासेस प्रोवाइड करता रहता है। और मेरे भाई आपके मन में कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है तो मुझे इंस्टा आईडी पे जुड़ के कुछ भी कमेंट और मैसेज कर सकते हो, ठीक है। चलो अपना ख्याल रखो, मुस्कुराते रहो। चलो ठीक है, जय हिंद, जय भारत।